Hello friends, Aparna knitting library में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर सा स्वेटर का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये स्वेटर जो मैंने बनाया है पाँच साल के बच्चे के लिए बनाया है और इसमें मैंने जो कार्टून करेक्टर दिया है वो आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। तो आपके जो बच्चे हैं उनको कार्टून करेक्टर्स बहुत पसंद होते हैं, तो उन्हीं में से एक कार्टून करेक्टर पे ये sweater design मैंने बनाया है। तो आज इसी की वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियो को लाइक भी करिएगा। तो देखिए, मैंने स्वेटर बनाया है, इसको मैं ओपन करके दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही सुंदर पेपा पिग वाली डिज़ाइन पैटर्न डाली है। तो ये स्वेटर तो आपके बच्चों को हंड्रेड परसेंट पसंद आने वाला है। पेपा पिग ऐसा कार्टून करेक्टर है जो बच्चों को बहुत पसंद होता है। तो ये जो स्वेटर है मैंने अपनी बेटी के लिए बनाया है, तो इसमें मैंने ये पेपा पिग वाली डिज़ाइन पैटर्न डाला है। ये मैंने स्वेटर कैसे कैसे बनाया है मैं आपको बताने वाली हूँ। ये देखिए, नीचे मैंने ये फ्लावर वाली डिज़ाइन पैटर्न दिया है, बीच में ये पेपा पिग डाला है और ऊपर मैंने ये कॉलर की डिज़ाइन डाली है। जो कॉलर बनाया है, कॉलर वाला स्वेटर बनाया है। तो इस पूरे स्वेटर की वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी। तो देखिए, ये स्वेटर जो मैंने बनाया है, ये बनाया है मैंने छियासी फंदों पे। छियासी फंदों पे मैंने ये स्वेटर बनाया है। उसके बाद मैंने बीस लाइंस का प्लेन प्लेन बिन के डिज़ाइन पैटर्न दिया है। ये डिज़ाइन पैटर्न कैसे डाला जा सक डाला जाता है, इसकी वीडियो भी मेरे चैनल पे अपलोड हो चुकी है। उसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भेज दी है, तो आप वहां से देख सकते हैं। फिर थोड़ा सा मैंने वाइट पोर्शन बिन के ये पेपा पिग वाली डिज़ाइन पैटर्न डाला है। ये पेपा पिग मैंने ग्राफ से डाला है, ग्राफ आपके साथ शेयर करूंगी इस पूरी डिज़ाइन पैटर्न का। तो देखिए, ये मेरा ग्राफ है इस पेपा पिग वाली डिज़ाइन का। तो ये मैंने 39 फंदों पे डिज़ाइन पैटर्न डाला है पूरा, और इसमें जो ये नीचे शूज़ हैं यहाँ से स्टार्ट हुआ है। तो शूज़ से स्टार्ट करते हुए इसमें आपकी जो छोटी मोटी ऊनें बच जाती हैं, कभी कभी तो एक एक छोटी छोटी गुल्लियाँ बच जाती हैं, तो आप उसको फेंके ना। जब भी आप ऐसे कोई भी कार्टून करेक्टर डालें तो उसमें ये बहुत ज़्यादा यूज़ होती है ऊन। तो मैंने इसमें इसी छोटी छोटी ऊनों से जो बच्चे खुची ऊन होती है इसी को मिला जुला के पूरा पेपा पिग का ग्राफ पैटर्न बनाया है। तो इस ग्राफ के अकॉर्डिंग मैंने हर रो में फंदे गिन गिन के पूरा ग्राफ पैटर्न डाला है। तो अगर आप ग्राफ पैटर्न देख के कोई भी डिज़ाइन डाल सकते हैं तो आप ये पेपा पिग वाली डिज़ाइन अपने बच्चों के स्वेटर में ज़रूर डाल के देखिए, बहुत ही सुंदर स्वेटर तैयार होगा। और इसमें मैंने जो आईज़ का है, इस ग्राफ में आपकी कढ़ाई दे रखी है, लेकिन मैंने इसमें स्टिच निट करके ये पूरी आईज़ का पैटर्न बनाया है और लिप्स भी बनाया है। तो ये पूरा जो पेपा पिग वाली डिज़ाइन है ये पूरा मैंने ग्राफ देख के बनाया है। तो आप इस ग्राफ के अकॉर्डिंग ये पूरा पेपा पिग वाली डिज़ाइन बना सकते हैं।
इस डिज़ाइन के कंप्लीट होते ही मैंने यहाँ पे आर्म होल की घटाई करी है। तो आर्म होल से जो मैंने बॉर्डर तक की लंबाई रखी है वो मैं आपको बताती हूँ मैंने कितनी रखी है। ये देखिए, अगर आप बॉर्डर सहित नापें यहाँ से लेके यहाँ तक तो ये पंद्रह इंच की इसकी लंबाई आई है। तो आर्म होल तक की मैंने पंद्रह इंच की लंबाई ली है। तो आप अपने बेबी के अकॉर्डिंग इसकी लंबाई लेके आप नाप के इंची टेप से कि बेबी की लंबाई कितनी है उसके हिसाब से आप ये पैटर्न डालिए। और आर्म होल की घटाई मैंने चार तीन दो एक करके घट करी है। ये बड़े बच्चे का स्वेटर है इसलिए मैंने चार तीन दो एक करके करी है। अगर छोटे बच्चे का स्वेटर आप बनाएं तो तीन दो एक करके करें। फिर इसमें क्या करा है मैंने यहाँ पे दो पार्टीशन में इसका गला बनाया है। देखिए यहाँ से मैंने ग्रीन कलर की जो ये ऊन है इसको लगाया है, इस कलर का कॉलर बनाया है। तो मैंने हाफ पहले इधर वाला पोर्शन बनाया, फिर इधर वाला पोर्शन बना के यहाँ पे गले के चार तीन दो एक करके यहाँ पे मैंने गले की गोलाई दी है। चार तीन दो एक करके गोलाई देने के बाद मैंने इसकी शोल्डर तक की लंबाई करी है। तो शोल्डर तक की इसकी जो लंबाई है आर्म होल से वो है आपकी छह इंच। तो छह इंच तक की लंबाई करने के बाद ये मैंने इस ऐसे ही दूसरा अपना पोर्शन बनाया है। पहले इधर वाला बनाया, फिर इधर वाला बनाया। तो जब इधर वाला बनाएंगे तो उसकी जो बटन पट्टी का वो फंदे होंगे वो मैंने नीचे से देखिए उठाए हैं। तो इस तरीके से मैंने इसका ये फ्रंट वाला हिस्सा बनाया है और बैक वाले हिस्से में मैंने कोई डिजाइन पैटर्न नहीं डाला है, बस ये फ्लावर वाली डिजाइन पैटर्न डाली है। तो आप ये डिजाइन मेरे चैनल पे सीख सकते हैं, इसकी वीडियो आपको वहां पे मिल जाएगी। और इसकी ऊपर की जो आर्म होल की घटाई है सेम वैसे ही करी है जैसे मैंने फ्रंट वाले हिस्से की करी थी, यानी चार तीन दो करके इसके मैंने इसकी गोलाई दी है। फिर इसकी लंबाई कंप्लीट कर ली है और इसकी जो लंबाई कंप्लीट हुई है वो आपकी फ्रंट वाले हिस्से के बराबर ही होगी। तो इस तरीके से मैंने इसके दोनों पोर्शन बनाए हैं। दोनों पोर्शन बनाने के बाद मैंने इसके शोल्डर ज्वाइंट करे हैं। तो जितने इसमें फंदे थे उतने ही मैंने बैक में फंदे रख के दोनों शोल्डर ज्वाइंट कर लिए। लास्ट में मैंने गले के फंदे उठाए हैं। तो गले के फंदे मैंने जो आपकी सर्कुलर नीडल होती है उससे उठाए हैं। तो इतने ही फंदे यहाँ पे उठेंगे जितने यहाँ पे उठे हैं। तो बराबर ही फंदे उठा के बैक में फंदे उठा के ये मैंने कॉलर बनाया है। देखिए इसमें मैंने क्या किया है, कॉलर बनाने के लिए एक सीधा एक उल्टा करके बनाया है। तो थोड़ी सी इसकी लंबाई करने के बाद यहाँ पे मैंने फंदे बढ़ाते हुए ये कॉलर बनाया है। ये कॉलर कैसे बनाया जाता है उसकी वीडियो भी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, उसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भेज दी है। तो आप ये कॉलर बनाना भी सीख सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने ये आगे का पोर्शन और पीछे का पोर्शन ज्वाइंट किया है।
और देखिए मैंने इसकी स्लीव्स जो बनाई हैं इसमें मैंने फिफ्टी फंदे लिए हैं। ये बच्चे थोड़े बड़े बच्चे का है इसलिए मैंने यहाँ पे फिफ्टी फंदे लिए हैं। फिर थोड़े से फंदे यहाँ पे मैंने बॉर्डर बिनने के बाद बढ़ाए हैं, एक सीधा एक उल्टा करके बॉर्डर बनाया है। फिर थोड़ा सा प्लेन बिन के जो ग्रीन कलर है, जितना मैंने पल्ले में बिना था सेम उतना ही बिन के डिजाइन पैटर्न डाला है। और हर छह छह सिलाई में मैंने यहाँ पे फंदे बढ़ाए हैं। तो इस तरीके से देखिए आप, आपकी आस्तीन की शेप भी आ गई है। और आस्तीन की जो लेंथ रखी है वो मैंने पल्ले के बराबर ही रखी है। आप इसको नापेंगे तो ये पंद्रह इंच के आसपास है। देखिए पंद्रह इंच के आसपास इसकी लेंथ कंप्लीट हुई है। फिर आस्तीन की जो घटाई करी है, गोलाई करी है, वो चार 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 करके मैंने चार बार इसको घटाया है और लास्ट में सारे फंदे घटा लिए हैं। तो इस तरीके से मैंने ये स्वेटर बनाया है। तो आप भी अपने बच्चों के लिए यही पेपा पिग वाली डिजाइन पैटर्न आराम से डाल सकते हैं। आप ग्राफ के थ्रू बनाइए, डिज़ाइन बहुत ही इजी होती है, थोड़ी ऊन उलझ जाती है बनाने में, लेकिन आप फंदे गिन गिन के बनाइए। देखिए यहाँ पे मैंने एक दो तीन चार पाँच, पाँच ब्लैक लिए हैं, फिर एक दो तीन चार वाइट लिए हैं, फिर पाँच ब्लैक लिए हैं। इस हिसाब से आप ग्राफ को देखिए और फिर बैक रो में किस तरीके से फंदे लिए हैं और कलर चेंज कर करके आप इसको बना सकते हैं। जैसे इसकी बाउंड्री है, आप चाहें तो इसको निट ना करके लास्ट में इसी कलर से बनाएं फेस और लास्ट में इसको काट भी सकते हैं, ऊपर से ये डिजाइन पैटर्न भी दे सकते हैं। केवल आप बेस बना लें, उसके ऊपर ये कढ़ाई भी कर सकते हैं। लेकिन मैंने पूरा निट करके बनाया है, कोई भी कढ़ाई पैटर्न नहीं दिया है। जैसे इसमें इसकी जो ग्राफ दिखाया उसमें इसके टेल आई सब कढ़ाई करके बनी थी, लेकिन मैंने इसमें पूरा निट करके बनाया है, कुछ भी इसमें मैंने कढ़ाई करके नहीं बनाया है। तो इस हिसाब से मैंने ये स्वेटर बनाया है। तो आपको ये स्वेटर की डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो को लाइक भी करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। इस बार अपने बच्चों को यही पेपा पिग वाली डिज़ाइन का डिज़ाइन का स्वेटर बना के पहनाइए, आपके बच्चे तो खुशी हो जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कार्टून करेक्टर वाली और स्वेटर की डिज़ाइन लेके। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो अपलोड होते ही उसकी लिंक मिल जाए, उसका अपडेट मिल जाए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, बाय बाय।